Welcome back to our YouTube channel, मैं पूज़ा धिलो, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, S-Tat की जो date है, वो extend हो गई है, जो आपका S-Tat का exam होने वाला है, November में, उसकी date of 30 September 2022 कर दी गई है, तो 30 September तक आप रेजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, आपको यहाँ से अपना रेजिस्ट्रेशन करना है, अगर आपने रेजिस्ट्रेशन कर लिया है, तो आप लोगिन कर सकते हैं यहाँ से, रेजिस्ट्रेशन बहुत ही ज़्यादा simple है, आप लोग उसमें बिल्कुल भी confused नहीं होंगे, बहुत अराम से आप फिल कर सकते हैं, रही बाद बहुत सारे बच्चे भी पुछते हैं, कि हमने B.A.D. कर रखी है, B.A.D. वाले भर सकते हैं, बिल्कुल B.A.D. वाले जो बच्चे हैं, कौन क्या भर सकता है, चैनल पर नए आए हैं, तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि हर एक आपको B.A.D. से रिलेटेड इंफोर्मेशन यहां मिलेगी, आज जो वीडियो मैं बना रही हूँ, यह special for jobs के लिए हैं आपके, job जो हरियाणा में निकलने वाली है, एस्टेट के बाद, उनके लिए हैं, तो जैसा कि आप यहां देख पा रहे हैं, यह पूरी vacancies निकली हैं, साथ, मिन्स साथ साल के बाद vacancies निकली हैं, हरियाणा के अंदर, teacher की, HSSC के अंदर हैं यह आपकी, 27 सितमبर को यह निकली है, 25 अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगा, 25 अक्टूबर से स्टार्ट होगा, और 26 अक्टूबर को यह बन दो जाएगी, 18 अप 28 अक्टूबर तक फिल कर सकते हैं, यह जो सांइस का बच्चा है वह बहुत जादा रहता है कि सब्सक्राइब कि पूरी वीडियो के अंदर बताने वाली हूं वीडियो बिना skip कीजिए करें पूरा देखेगा ताकि आपको हर एक information regarding your job मिल जाए कि कैसे क्या कुछ आपको करना है जैसा कि आप देख पारें कि अक्टूबर में ये form बंद हो रहे हैं लेकिन जो बच्चे अभी estate दे रहे हैं अभी estate qualify करेंगे उन बच्चों का क्या तो ये नहीं है कि इसकी date extend नहीं होंगी इसकी date extend होंगी जैसा कि आप हरियाना सरकाल को जानते ही है हमेशा जो आपका date है वो extend होती ही रहती है आप लोगों के हरियाना की eligibility क्या है यहां पर CTAT valid होगा नहीं होगा यहां पर यह देखना है क्योंकि हरियाना के अंदर पहले CTAT valid था बट अब नहीं है आप सिरफ estate valid है तो यहां बोला हुए हिंदी संस्कृत as one of the subject in your metric दस्वी में आपकी हिंदी यह संस्कृत होनी चाहिए है उसके बाद certificate of having qualify as test ठीक है school test eligible test यहनी state test ठीक है of respective subject for the post applied concerned by the board of school education भिवान means cdc बात है वैसे तो state test यहां बोल रहा है तो state test यहां पर आपके हर एक test आते हैं वैसे c-tet भी आता है ठीक है यहां up-tet भी आता है आपका up-tet भी state-tet में आता है मतलब एक तरीके से देखा जाए तो सभी test है बट यह क्या बोल रहा है यहां कि हरियाना teaching eligibility test school teaching eligibility test अब यह state test नहीं है हमें stet का मतलब state test लेते हैं लेकिन यह school test बोल रहा है यह और एक यह बोल रहा है हरियाना test तो यह बच्चे सरफ वो भर सकते हैं जिनका h-tet clear होगा ठीक है h-tet जिसका clear है वही बच्चे इस form को fill कर सकते हैं चीक है अब यहां पर आपको दी गई है 18-42 एज आपकी 9300 से 34800 आपकी जो पे स्किल रहेगी वो रहती है अब मैं आपको एक चीज बताओं सबसे ज़्यादा जो पोस्ट निकलती है वो निकलती है आपकी मेवात की और वहां पर बहुत इजीली जोब मिल भी जाती है अगर आपके कम भी है तो भी आपकी जोब वहां बहुत इजीली लग जाती है तो इंगलिश की जो टोटल जोब है वो है 1751 यानी 1751 सीट है किसकी इंगलिश की उसके बाद आपकी दूसरे मतलब यहां पर मैं बोलूँ तो दूसरे नमबर पर आपकी 8 की है टीजीटी आर्ट की जोब सबसे जादा है 1443 यानी 1443 उसके बाद आपकी जो जोब है वो है साइन्स की 1200 सतार्ण में जोब साइन्स की है संस्कृत की 712 उर्दू की आपकी 21 है और फिजिकल एजुकेशन की आपकी 821 है music की आपकी 10 है और home science की आपकी यहाँ पर 73 है मिवाद के अंदर math की कोई भी vacancy यहाँ पर आपको नहीं दिख रही है अगर आप AWS से हैं तो आप यहाँ अपनी category wise भी देख सकते हैं science वालों की 130 vacancy है AWS वालों की तो यह आपका यहाँ पर सारी चीज बताई हुई है उसके बाद जो 1751 पोस्ट हैं English की TGT उसके लिए eligibility क्या माँगी है इनोंने आप यहाँ पर 50% के साथ अपनी graduation का रखी होगी आपने तो और compulsory होना चीए English subject उसके बाद आपने BTC, JBT, DEAD, Diploma in Elementary Education यह आपने की होनी चाहिए ठीक है यह फिर उसके बाद 50% के साथ आपकी graduation और आपकी BAD, BAD special यह आपकी होनी चाहिए तो आप eligible है उसके साथ यहाँ पर B, E, L, E, D भी अगर आपने की हुई है 4 year की bachelor in elementary education तो भी आप दे सकते हैं BAD के साथ फिर आपने B, E, BAD 50% के साथ की है तो भी आपकी form भर सकते हैं ashtet आपका qualify होना चाहिए English subject के अंदर Hindi Sanskrit आपका एक subject होना चाहिए 10 वी के अंदर तो यह आपकी qualifications मांगी गई है तो बहुत सारे बच्चे मुझे science के लिए recording बहुत ज़्यादो queries थी इसलिए मैं mostly science के लिए ही यहाँ पर बात करी हूँ art वाले वच्चे तो वही है art आपके पास है आपने डिपलोमा किया है BAD किया हुए वही सेम चीज रहने वाली है बट आपका यहाँ पर art वाल उकले subject जो school teaching test है वो भी valid रहेगा बात करेंगे हम science की यहाँ पर कि science वाले वच्चों को क्या करना है BSE होनी चाहिए दो यहर का डिपलोमा जो आपका जेबिटी वगएरा जो भी है BAD वगएरा वो आपकी होनी चाहिए 50% आपकी BSE के अंदर marks होने चाहिए अगर आपके 45% BSE में marks है तो वन यहर का जो आपका BAD है इन NCTE जो कोर्स होता है उसके अंदर होना चाहिए उसके बात 50% के साथ आपकी 12 होनी चाहिए उसमें BELED 4 यहर का कोर्स होना चाहिए फिर 12 के साथ अगर 50% आपके marks है तो 4 साल की BSE BAD होनी चाहिए आपकी 50 marks 50% अगर BSE में है तो आपको special BAD करी होनी चाहिए आपने और आपने BSE अगर की हुई है ठीक है 3 subject combo होना चाहिए जैसे कि medical, non-medical होता है आप सभी को पता है तो इसके अंदर आपको जैसा कि दिख रहा है अगर मैं मेरी बात करूँ तो मेरा subject आपका जो मैं बता रही हूँ वो था जुलोजी, बोटनी and chemistry there are 3 subject I taken in BSE तो 3 subject थे मेरे पास non-medical के जो student होते हैं उनके पास होता है physics, chemistry and math तो हाँ non-medical या medical कोई भी stream से अगर आपने BSE करी है तो आप ये form fill कर सकते है तो ये सारा criteria आपका था CTAT के लिए नहीं है ये ESTAT के लिए है ESTAT वाले ही बच्चे इसको form को fill कर सकते हैं अगर आप math में थे यहाँ पर लिखा है matrix with Hindi Sanskrit or 10 plus 2 Bama with Hindi as one of the subject अगर math वाले हैं तो वो भी इसमें apply कर सकते हैं तो ये सारी वो थी आपकी मेवात की बाकी पोस्ट है ये क्या है category wise detail post of मेवात category number 9 तो ये आपकी मेवात की post category wise है यहाँ पर मेवात की आपकी science की जो पोस्ट है वो है 234 यानि 234 और math की यहाँ पर 93 पोस्ट है तो अब्यस्सी बात है science की पोस्ट ज़्यादा है आपको यहाँ पर और सबसे ज़्यादा है यहाँ पर art की ठीक है art की post सबसे ज़्यादा है उसके बाद आपकी social science की 83 post है तो ये आपकी post यहाँ पर रहने वाली है इसके अंदर भी criteria आपको दिया गया है MWT के अंदर क्या रहने वाला है साइन्स का एसस का आर्ट का सबी चीजों का तो आप ये PDF में आपको WhatsApp ग्रूप पे शेर कर दूँगी या Telegram ग्रूप पे भी शेर कर दूँगी आप महां से देख सकते हैं अपको समझ में आ गया होगा कि किसी भी TET कोई भी TET नहीं मानने है सरफ S TET मानने है S TET आपने करा हुआ है तो ही आपका valid रहेगा और in future ये foam बढ़ेगा ऐसा नहीं है कि आप अभी भर देंगे इस foam को अभी आप नहीं बर सकते क्योंकि आप eligible नहीं है आपका TET किलियर नहीं है So all the very best for your future and job Do like, share and subscribe my channel Have a great day, take care